और जिस राज्य को ये ट्रेन जाना है जो गंतव्यस्थान है जो कल्मिनेटिंग पॉइंट है श्रमिकों का उस राज्य से भी पर्मिशन लेना पड़ेगा आप उदाहरनार्थ अगर श्रमिक महाराश्टर से निकल करके बंगाल जाना चाते हैं तो महाराश्टर के सरकार की भी पर्मिशन की अवश्यक्ता पड़ेगी वहां से ट्रेन निकलने के लिए और बंगाल के सरकार की भी त्रेन को रिसीव करने के लिए आपको आज बताते हुए मुझे बहुत दुख हो रहा है कि लगबग ओरिजिनेटिंग जो पर्मिशन होता है ओरिजिनेटिंग स्टे बहुत ऐसे स्टेट्स हैं जिनका मैं उदारन दूँगा भी संख्या के साथ दूँगा वो पर्मिशन नहीं दे रहे हैं और वो राजनिती भी कर रहे हैं कौन से ऐसे राज्ये हैं जिनोंने कितने कितने संख्या में ये पर्मिशन दिया है श्रमिकों के ट्रेन को लाने के के लिए मैं इसके अग्डार रख रहा हूं उत्तर प्रदेश बदाई का पात्र है, योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश में 487 ट्रेंज को पर्मिशन दिया है उत्तर प्रदेश में प्रवेश करने के, तो जो उत्तर उत्तर प्रदेश के श्रमिक हैं हिंदुस्तान के भिन्द भिन्य राज्यों में आज वो उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर पा रहे हैं क्योंकि योगी सरकार ने 487 लगभग 490 ट्रेन ऐसे हैं जिनको पर्मिशन उत्तर प्रदेश की सरकार ने दिया है ठीक उसी प्रकार नि श्रमिक अन्य राज्जियों में थे उनके ट्रेंज को पर्मिशन दिया है बिहार में एंटर करने के ठीक इसके विपरीत आप ममता बेनर जी की सच्चाई को देखिए आपको जान के आश्चरी होगा कि ममता बेनर जी के वेस्ट बेंगॉल ने अभी मात्र 9 ट्रेंज आज के कई श्रमिक अन्य राज्जियों में मगर केवल 9 ट्रेंओं को अभी तक पर्मिशन दिया गया है धीक उसी प्रकार कॉंग्रेस साशित 36 गड़, 36 गड़ के भी परिश्रमी, 36 गड़ी भाई बैन अमारे कई राज्जियों में कारिरत हैं श्रमिक के रूप में, बहुत के लोग अन्य जगा पे बहुत परिशान हो रहे हैं, ठीक उसी प्रकार आप देखिएगा कि जार्खंड जहां एक मिलिट सरकार है और कॉंग्रेस भी उसमें सपोर्ट कर रही है, जार्खंड में मात्र बहुत सारे हमारे जार्खंड के महनतकश लोग जो श्रमिक हैं वो प पी बिहार और जार्खंड के किन्तु मात्र 48 ट्रेन्स जार्खंड में